नमस्कार आज की खांस पेसकस में आप सभी दर्सकों का स्वागत हैं मैं हूं प्रतिमासा और आप देख रहे हैं स्ट्रीट बस नियूज अजादी के अमरित महत्सप पर बीजेपी द्वारा देश भर में चलाये जा रहे मेरी माटी मेरा देश अभ्यान के तहट जार्खन के पूर्व मंत्री डॉक्टर लुईस मरांडी ने दुमका में पाटी कारिकरताओं के साथ गाउं गाउं घुम घुम कर मीटी खटा किया अभ्यान के दुरान पूर्व मंत्री डॉक्टर लुईस मरांडी ने लोगों को मेरी माटी मेरा देश कारिकरम का मकसद बताया डॉक्टर लुईस मरांडी ने कहा कि दिल्ली के कर्तब पत्थ के पास देश के बीर शहीदों की याद में बनने वाले अमरित वाटिका में जब देश भर के खटा की गए मेटी डाले जाएगी तो वहां पहुंचने पर हर देश वासी को फक्र होगा कि उनके घर और उनके गा कर रहे हैं जारकन में भी अपने दुनका में भी यह कर रहे हैं और हम लोग यह बताने का काम कर रहे हैं कोई-कोई लोग कूछता है कि यह माटी लेके आप लोग क्या करेंगे तो हम लोग उनको बता रहे हैं कि यह माटी जो है इचले दिनों देश के राजदानी दिल्ली में माने प्रदान मंत्री जी कर्तब्य पत्थ का जो उन्हों ने जिनी किया है उस कर्तब्य पत्थ के पास एक अमरित वाटिका बन रहा है तो उस अमरित वाटिका में हमारे देश के तमाम शहीदों के नाम एक इसमारक बन रहा है उस इसमारक बनाने में हमारे यहां का अपने घरगर के जो माटी एक एक चम्मा चम नुगले रहे उसका भी समावेस होना है और जब यह अमरित वाटिका बन जाएगा तो यह एक इतिहास बन जा रहा है और भाविस में अगला न्यू जेनरेशन हो या कोई भी हो जब दिल्ली जाए राजधानी जाए या कोई शेना में जाए या कुछ इधर घुमने जाए तो यह पता चलेगा जब अमरित वाटिका में जाके तो उनको लगेगा कि मेरे भी घर का मार्टी इसमें सामिल है या मेरे भी गाव का मार्टी इसमें सामिल है तो एक बहुत बड़ा उद्देश है इसी तरह से कभी सुरुआत में कोई इतिहास सुरुआत हुआ होगा तो यह फिर से एक इतिहास बनने जा रहा है यह अमरित वाटिका बनाने में हरे घर का मार्टी का झाल